नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आपका इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, बॉयकॉट चाइना काफी दिनों से चल रहा है, लेकिन यहां पर इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से इंडियन इंटेलिजेंस जितनी भी सर्विसेज है, जितनी भी डिपार्टमेंट है, सभी ने 52 ऐसे ऐप्स की लिस्ट इंडियन गवर्नमेंट को दी है कि वो ये चाहते हैं कि इंडियन गवर्नमेंट या तो इस पे बैन लगा दे या इसको पब्लिक को यूज करने ना दे या उन्हें ऐसी कोई गाइडलाइंस जारी करे ताकि ये 52 जो ऐप्स हैं इसको यूज ना किया जाए, क्योंकि ये नेशनल जो सिक्योरिटी है और जो लोगों के मोबाइल में जो सिक्योरिटी है, बैंक अकाउंट है, चाहे कोई भी पर्सनल चैट है, फोटोग्राफ्स हैं, वीडियो है, उनके लिए बहुत ही ज्यादा खतरनाक ऐप्स हैं। दोस्तों, इसमें आपका TikTok भी है। 52 ऐप्स हैं जो कि ऑफिशियल इंडियन इंटेलिजेंस सर्विसेज ने इसको इंडियन गवर्नमेंट को दिया है, ये लिस्ट दी है और बाकायदा इस लिस्ट को सभी न्यूज़पेपर, जितनी भी अच्छे न्यूज़पेपर हैं इंडियन या वर्ल्ड के, सभी ने इसको कवर किया है। तो क्या है ये 52 की लिस्ट जो कि हमारे लिए एक थ्रेट है, हमारे लिए एक साइबर सिक्योरिटी का भी मामला है और हो सके तो हमारा बैंक अकाउंट डिटेल और भी बहुत सारी चीजें हैं वो दिक्कत में आ सकती हैं। जब गवर्नमेंट की संस्थाएं ऐसा कह रही हैं तो हमें ये चीज माननी चाहिए, क्योंकि काफी दिन से बॉयकॉट चाइना चल रहा है और एक रिमूव बॉयकॉट चाइना वाला एक ऐप्स था जिसको प्ले स्टोर ने रिमूव कर दिया था, क्योंकि वो जो ऐप्स था उसको अगर आप डाउनलोड कर लेते थे तो वो आपके मोबाइल के अंदर जितनी भी चाइनीज ऐप्स थे उनको वो दिखाता था कि ये चाइनीज ऐप्स है और आप वन क्लिक में उसे डिलीट कर सकते थे। लेकिन उस ऐप्स को प्ले स्टोर से हटा दिया गया था और काफी ज्यादा चीजें चल रही थी, लेकिन ये सभी गवर्नमेंट की तरफ से नहीं चल रही थी। यहां पर ऑफिशियली गवर्नमेंट की तरफ से अभी 10 घंटे पहले ही इंडियन गवर्नमेंट को ये लिस्ट दी गई है। यहाँ इसमें कौन-कौन से ऐप्स हैं मैं नाम भी लेना नहीं चाहूंगा, मैं आपको स्क्रीन पे दिखा देता हूं। 52 ऐप्स हैं। तो इन ऐप्स को उन्होंने ये कहा है कि कोई ऐसी एडवाइजरी जारी की जाए ताकि पब्लिक इस ऐप्स को इस्तेमाल ना करे या इस ऐप्स को इस्तेमाल करते वक्त अपने जो फोन के फीचर्स हैं, सिक्योरिटी फीचर्स हैं, उनको ऑन रखे। तो दोस्तों, जो स्थिति अभी दिख रही है इंडिया और चाइना के बीच में, तो मैं ये कहना चाहूंगा कि ये जो 52 ऐप्स हैं ना, ये आपके किसी काम के वैसे भी है नहीं। जितनी भी चीजें हैं, चाहे TikTok है और भी बहुत सारे हैं, UC Browser है, उनका हम एक तरह से इस्तेमाल करते नहीं है। और इन चीजों में मैक्सिमम जो इस्तेमाल हम लोग करते हैं वो कुछ गलत चीजों के लिए ही करते हैं, ये मेरा मानना है और ये मैंने एनालाइज भी किया है। लिस्ट में आप जब ये नाम देखेंगे तो आप खुद ही देख लेंगे कि आपके मोबाइल में ये ऐप्स होते हैं लेकिन आप इनका इस्तेमाल नहीं करते। आप UC Browser का इस्तेमाल नहीं करते, आप ओपरा मिनी का करते हो, गूगल क्रोम का करते हो, हर कोई यही करता है। तो ये 52 ऐप्स हैं जो आपके मोबाइल में हैं। तो यहां पहले गवर्नमेंट कोई एक्शन ले, इससे पहले आपको अपने फोन से ये सारे ऐप्स निकाल देने चाहिए, रिमूव कर देने चाहिए। वैसे भी जो काम का ऐप्स नहीं होता है वो आपकी रैम का स्पेस घेरता है, आपके फ़ोन को हैंग करता है, डिले करता है और स्लो करता है। तो अगर आप इसको निकाल भी देंगे तो एक तरह से आपका फ़ोन भी फास्ट हो जाएगा और आपको एक थोड़ा सा सेटिस्फिकेशन भी मिलेगा। आप ये करके देखें। तो ये है लिस्ट जो स्क्रीन पे आपको दिख रही है, 52 ऐप्स हैं। अब देख लीजिए इस ऐप्स में से कौन-कौन से आपके मोबाइल फोन के अंदर हैं, क्योंकि बाय डिफॉल्ट अभी जितने भी चाइनीज फोन हैं सभी में बाय डिफॉल्ट कुछ ऐप्स ऑटोमेटिक आते ही आते हैं और कुछ ऐप्स जब अपडेट आता है तब वो आ जाते हैं, तो उन्हें हम रिमूव कर सकते हैं। जितना हो सके आप इसे रिमूव कर दीजिए और गवर्नमेंट को सहयोग कीजिए। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो LIKE कर दीजिए, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी लोगों को पता चल सके 52 ऐप्स कौन से हैं। और मैं तो ये कहना चाहूंगा जो भी ऐप्स आपके स्मार्टफोन में हैं, अगर उनका कोई भी यूज नहीं है, कोई काम नहीं है, तो उसको भी आप डिलीट मार दीजिए, क्योंकि वो एक तरह से आपकी सिक्योरिटी और आपका जो फोन है उसको हैंग ही करते हैं और स्लो ही करते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो LIKE कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आपको इस तरह की और भी लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे यहां पर सबसे पहले देखने को। दोस्तों इसके बारे में कुछ मत कहिएगा, इसको भी मैं रिमूव कर दूंगा।